हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो। आइए सभी, हम सभी मिलकर परमेश्वर की तारीफ करें, तालियां बजाकर यीशु के सामर्थ्य नाम में। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। तालियां बजाएं, तालियां बजाएं। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। Thank you Jesus. सचमुच में हमारा परमेश्वर पवित्र, पवित्र और पवित्र और अति पवित्र परमेश्वर है। हालेलुया। प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं और आपके नाम की स्तुति और आपके नाम की महिमा करते यीशु मसीह के समर्थ्य नाम में। Thank you Jesus. बोलो ये वर्ड को कि मेरा परमेश्वर सब कुछ बदलने की ताकत और सामर्थ्य रखता है। बोलो मेरा परमेश्वर, हालेलुया। बोलो मेरा परमेश्वर सब कुछ बदलने की ताकत और सामर्थ्य रखता है। हालेलुया। आप लोगों ने विश्वास के साथ बोला कि मेरा परमेश्वर सब कुछ बदलने की ताकत और सामर्थ्य रखता है। तो सचमुच में जितने लोगों ने अंगीकार के साथ आज प्रार्थना किया है तो प्रभु आपके जीवन में हर चीज़ों को बदलेगा और सब कुछ सही करेगा और ठीक करेगा यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। बोलो मेरा परमेश्वर जीवित है। हालेलुया। वो मेरे जीवन में सब कुछ ठीक करेगा क्योंकि मैं जीवित परमेश्वर की उपासना करता हूँ। हालेलुया। धन्यवाद यीशु। Thank you Jesus, thank you Jesus. प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो। धन्यवाद यीशु। हालेलुया। आज आप विश्वास कर रहे हैं, आज सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आज अपने जीवन में उन आशीषों को आप क्यों नहीं ले पा रहे हैं? हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो। आप जानते हैं परमेश्वर का वचन क्या कहता है? इब्रानियों की किताब दस अध्याय अड़तीस वचन में पढ़ेंगे। Hebrew chapter ten and verse thirty eight. पर मेरा धर्मी जन विश्वास से जीवित रहेगा और यदि वह पीछे हट जाए तो मेरा मन उससे प्रसन्न न होगा। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु का धन्यवाद हो। आप जानते हैं परमेश्वर किससे प्रसन्न होगा? किसे कहता है कि मैं इससे प्रसन्न होऊंगा? जो विश्वास करता है परमेश्वर पर। प्रभु का वचन कहता है परमेश्वर उससे प्रसन्न होगा, लेकिन किससे उसका मन प्रसन्न नहीं होगा? यदि वो विश्वास में पीछे हट जाए। किसमें? विश्वास वाले जीवन से पीछे हट जाए तो प्रभु का वचन कहता है कि मेरा मन उससे प्रसन्न न होगा। हालेलुया। प्रभु यीशु की तारीफ हो। आज बहुत सारे लोग हैं विश्वासी, करते हैं प्रार्थना, लेकिन आज उनकी प्रार्थना में विश्वास नहीं है। आज परिस्थिति कभी-कभी कुछ ऐसी ची-, ऐसी चीज़ें, ऐसी समस्याएं आ जाती हैं तो वो सोचते हैं कि पता नहीं प्रभु क्यों नहीं कर रहा, प्रभु ये नहीं कर रहा, मतलब कंप्लेन पे कंप्लेन करते हैं। यदि आप ऐसा ही कर रहे हो, संदेह कर रहे हो, शक कर रहे हो, तो प्रभु का वचन क्या कहता है कि वो उन आशीषों को नहीं ले सकता यदि वो संदेह और शक करके बैठा है तो।
हालेलुया। क्या पढ़ते हैं यहाँ पर? मेरा मन उसे प्रसन्न नहीं होगा लिखा है। जब आप परमेश्वर को प्रसन्न करेंगे अपने जीवन के द्वारा तो प्रभु उसके जीवन में सब कुछ क्या करेगा? आशीष से भर देगा। आज आप में से कितने ऐसे लोग हैं कि आपकी, आप जब प्रार्थना करते हैं या आपकी जो, जो भी परिस्थिति है, आप विश्वास करते हैं कि प्रभु मेरे जीवन में सब कुछ ठीक करेगा। हालेलुया। प्रभु यीशु की तारीफ हो। मसीह में प्रिय भाइयों बहनों, हालेलुया। अब्राहम को आपके बारे, अब्राहम के बारे में आप सब लोग जानते हैं, सुने कि अब्राहम उस मरी हुई दशा में भी वो परमेश्वर पर विश्वास करना नहीं छोड़ा, बल्कि ऐसा विश्वास किया, ऐसा विश्वास जो कोई व्यक्ति नहीं कर सकता, इस तरीके का विश्वास जिससे ये विश्वास इसको जैसा अब्राहम ने परमेश्वर पर विश्वास किया, और इसका मतलब ही यही है कि उसने परमेश्वर को प्रसन्न किया जहाँ कुछ नहीं था, और इसलिए परमेश्वर ने उसे आशीष दिया। हालेलुया। जो वचन परमेश्वर ने कहा था, उस जो वायदा किया था, प्रतिज्ञा किया था, उस वचन पर उसने विश्वास किया। लेकिन आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि परमेश्वर का वचन को पढ़ते तो हैं लेकिन विश्वास नहीं कर पा रहे। प्रभु का वचन क्या कहता है? मेरा मन उससे प्रसन्न नहीं होगा जो पीछे हट जाएगा विश्वास से। आपको चंगाई की जरूरत है तो आपको क्या करना है? आपको परमेश्वर के वचन पर विश्वास करना है कि यस, उसने मेरे लिए कोड़े खाए हैं और उसके कोड़े खाने से मैं चंगा हो चुका हूँ, मैं आज़ाद हो चुका हूँ। ये वर्ड को रोज बोलना और प्रार्थना करना है परमेश्वर के सम्मुख में आके। आप विश्वास क्यों नहीं कर पाते हो? क्योंकि आप प्रभु के सम्मुख में बैठते ही नहीं हो, उसके साथ संगति करते ही नहीं हो, इसलिए विश्वास भी आपका पीछे हट जाता है, पीछे हटाए हटे हुए मानिंद दिखाई देते हैं, शक और संदेह करना शुरू कर देते हो। रीज़न क्योंकि आप परमेश्वर के साथ संगति नहीं करते हो। लेकिन अब्राहम जो था वो रोजाना परमेश्वर के साथ संगति करता था, प्रभु के निकट जाता था, परमेश्वर से बातें करता था, प्रार्थना करता था और इसीलिए भेंट और बलिदान भी चढ़ाता था। आमीन। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु का धन्यवाद हो। हालेलुया। मसीह में प्रिय भाइयों बहनों, आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं आज जो जीवन जो है अपनी मर्जी से व्यतीत कर रहे हैं। हालेलुया। अपनी मर्जी, परमेश्वर के वचन को छोड़ दिया, अपनी मर्जी, इधर भी जा रहे हैं, अच्छा यीशु मसीह ने ये नहीं ठीक किया तो वहाँ चले गए, इधर चले गए, वो बाबा ये, ये तंत्र में, वो चीज़ों में। फिर बताओ परमेश्वर को कैसे प्रसन्न, प्रसन्न करोगे? परमेश्वर उसे ही आशीष देगा, परमेश्वर उसे ही ब्लेस करेगा जो एक तो विश्वास में स्थिर रहेगा और दूसरा परमेश्वर को प्रसन्न करेगा। आज अपने जीवन को चेक करके जांच कर देखिए कि क्या आप परमेश्वर को रोजाना प्रसन्न कर रहे हैं रोजाना, क्योंकि वचन ही कहता है हिब्रू की किताब, इब्रानियों की किताब ग्यारह अध्याय छह वचन में, और विश्वास बिना उसे प्रसन्न करना अनहोना है, क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वह है और अपने खोजने वाले को प्रतिफल देता है। अब जब आप परमेश्वर के निकट आए हो और विश्वास नहीं है तो प्रभु कैसे काम करेगा आपके जीवन में? प्रभु का वचन कहता है कि पर मेरा धर्मी जन विश्वास से जीवित रहेगा। हालेलुया।
धर्मी जन की प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है, लिखा है। क्या आज आपके जीवन में विश्वास में, विश्वास वाले जीवन में डामाडोल चल रही है? इधर की बातें सुन लो, उधर की बातें सुन के आपके मन में कोई ऐसे क्वेश्चन आ रहे, कंफ्यूज हो गए, पता नहीं प्रभु करेगा कि नहीं करेगा। कितने लोगों के जीवन में ऐसा ही हो रहा है? हालेलुया। जो संदेह कर रहे हैं, शक कर रहे हैं, हालेलुया, विश्वास में कमी होने की वजह से ही आप परमेश्वर से उन आशीषों से वंचित होते दिखाई दे रहे हो, क्योंकि विश्वास को अपने जीवन में काम करने नहीं दे रहे। हालेलुया। जब आप विश्वास करोगे, जैसे अब्राहम ने विश्वास किया परमेश्वर के ऊपर और इसलिए परमेश्वर ने उसके जीवन में अद्भुत कामों को प्रकट किया। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो, प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो विश्वास नहीं कर पाते, जीसस को जानते हैं, सबको जानते हैं, लेकिन वो बात नहीं बन पा रही। क्यों? क्योंकि रीज़न क्या है? विश्वास की कमी। यदि आपके जीवन में चिंता है, यदि कोई भी परेशानी है, तो प्रभु का वचन कहता है कि प्रभु के निकट आ, चिंता मत कर लेकिन प्रार्थना कर, लिखा है। चिंता मत कर लेकिन क्या लिखा है? प्रार्थना करो लिखा है। हालेलुया। चिंता करने से तो कुछ नहीं होगा, लेकिन जब आप प्रार्थना करोगे तो परमेश्वर सब कुछ ठीक करेगा। आमीन। प्रभु यीशु मसीह की तारीफ हो। क्योंकि ए ए जब पढ़ते गलातियंस की किताब में, गलातियों की किताब में तीन अध्याय, और वहाँ पर हम पढ़ते हैं ग्यारह वचन में, पर यह बात प्रकट है कि व्यवस्था के द्वारा परमेश्वर के यहाँ कोई धर्मी नहीं ठहरता, क्योंकि धर्मी जन विश्वास से ही जीवित रहेगा, लिखा है। हालेलुया। जो परमेश्वर पर विश्वास करेगा और जो परमेश्वर के वचन को मानेगा, उसी के कारण ही वह जीवित रहेगा। हालेलुया। क्यों क्यों विश्वास करें? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह आपके लिए आया है, हमारे लिए आया है। कलवरी क्रूस पर अपने आप को बलिदान कर दिया और आज उस बलिदान को व्यर्थ ठहरा रहे अविश्वासी बनकर। अब्राहम ने क्या किया? विश्वास किया। ऐसे समय में विश्वास किया जब कुछ भी नहीं था। तो आज आपको भी क्या करना है? विश्वास करना है, क्योंकि विश्वास के द्वारा ही आप उन आशीषों को ले सकती हो। छह वचन में पढ़ते हैं, अब्राहम ने तो परमेश्वर पर विश्वास किया लिखा है, और यह उसके लिए धार्मिकता गिनी गई। हो सकता है आपको छुटकारे की ज़रूरत है, चंगाई की ज़रूरत है, आपको बच्चे की आशीष चाहिए, हो सकता है आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो अपने बच्चे के जीवन में चाहिए, और आपको परिस्थिति ऐसा लग रहा है कि नहीं हो सकता, लेकिन आप परमेश्वर के सम्मुख में जाकर रात दिन क्या कर रहे हो? बैठते हो, संगति करते हो, प्रार्थना करते हो। हालेलुया। प्रभु के सम्मुख बैठते हो, वचनों को पढ़ते हो, जुड़े हुए परमेश्वर और, और चर्च भवन में। हालेलुया। तो देखो, जब आप कर रहे हो तो प्रभु क्यों ना आपके जीवन में ठीक करेगा। क्यों? आप जब प्रार्थना विश्वास के साथ कर रहे, विदाउट संदेह, विदाउट शक, तो प्रभु हंड्रेड परसेंट आपके जीवन में काम करेगा। यदि आप आशा रख के प्रार्थना कर रहे हो लगातार बोझ के साथ प्रभु के सम्मुख में आके विदाउट कंप्लेनिंग, तो प्रभु जरूर आपके जीवन में काम करेगा। ईश्वर के सामर्थ्य आप बेस्ट उदाहरण आप सभी लोगों को पता है, अब्राहम जो सचमुच में जब विश्वास के ऐसे समय में जहाँ पर सब परिस्थिति जवाब दे गई थी, और क्या आपकी भी परिस्थिति ऐसी जवाब दे दी है? क्या स-, आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ नहीं हो सकता? क्या आप थक गए हैं? क्या आप परेशान हो रहे हैं? क्या हार गए हैं? एक तरह परिस्थिति को देखते हैं तो लगता है कि सब कुछ खत्म है, लेकिन जब वचन की को पढ़ते हैं और देखते हैं तो ऐसा लगता है कि प्रभु सब कुछ ठीक कर सकता है। यस, प्रभु सब कुछ ठीक करता है। आपको परिस्थिति की ओर नहीं, अपनी आँखें सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर की ओर लगाना है। जिस तरीके से अब्राहम ने अपनी आँखें प्रभु की ओर लगाए, जिस तरीके से हन्ना ने मंदिर में जाकर प्रार्थना करना शुरू किया और प्रभु ने उसे ब्लेस किया, क्योंकि उसकी आँखें कहाँ लगी, फिर सब रास्ते बंद हो गए, तब उसने अपनी आँखें परमेश्वर की ओर लगाई। वो मंदिर में जाकर रो रो कर गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा कर प्रार्थना करने लगी, बोझ के साथ प्रार्थना लगी, प्रार्थना करने लगी। तब परमेश्वर ने उसके जीवन में हर एक रास्तों को खोल दिया। हालेलुया, प्रभु यीशु की तारीफ हो। आज आपको क्या करना है? अपने विश्वास में भी काम करना है, रखवाली भी करना है, प्रभु को प्रसन्न करना है, और तब परमेश्वर आपके जीवन में सब कुछ ठीक करेगा, और तब परमेश्वर आपके जीवन से हर एक बंधनों को तोड़ देगा, और तब परमेश्वर आपके जीवन में सब कुछ सही करेगा यीशु के सामर्थ्य नाम में। क्योंकि प्रभु के आगे तो कोई कार्य मुश्किल नहीं है, वो तो सबको चेंज करने की और बदलने की ताकत और सामर्थ्य रखता है। आज हमें परमेश्वर की ओर फिरने की जरूरत है। आज हमें सही रीति से, सही ढंग से हालेलुया प्रार्थना करने की जरूरत है। कई लोग विश्वास के साथ प्रार्थना नहीं करते, खाली होकर प्रार्थना करते। आपको विश्वास से भरे हुए होकर ही प्रार्थना करना है, विश्वास के साथ प्रार्थना करना है, आशा के साथ प्रार्थना करना है, ना, ना कि संदेह के साथ, शक के साथ। जब आप विश्वास के साथ प्रार्थना करोगे और जब बीमारी को बोलोगे, ए बीमारी मेरे शरीर से जा, जा डांटोगे, तो वो चले जाएगी यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। क्यों? क्योंकि आप जो प्रार्थना कर रहे हो उसमें क्या है? विश्वास है, आशा है। हालेलुया। और जब आप ऐसा करोगे तो प्रभु आपके जीवन में सब कुछ ठीक करेगा यीशु के सामर्थ्य नाम में। इसलिए मसीह में प्रिय भाइयों बहनों, आपको कॉन्फिडेंस की भी जरूरत है। कॉन्फिडेंस कहाँ से मिलेगा? आपकी आशा कैसे बढ़ेगी? आपका विश्वास कैसे मजबूत होगा? जब परमेश्वर के वचनों को आप सुनोगे, जब परमेश्वर के वचनों को पढ़ोगे, जब प्रार्थना में बैठोगे, प्रभु यीशु मसीह के साथ संगति करोगे, जब परमेश्वर के गीत गाओगे, हालेलुया। जब आप अपने घर में भी काम करते हो तो आप वचन को लगा के काम कर सकते हो। जब आप घर में काम करते हो तो गीतों को भी लगा सकते हो। वो गीत भी आपके जब सुनते रहोगे, आप गुनगुनाओगे, वो वचन हालेलुया आपके जीवन में काम करेगा। जब वो वचन सुनोगे, जैसे कि आपको पता है कि, कि सुबह शाम की जब हम प्रार्थना करते हैं, वचन शेयर किए परमेश्वर देता है, जब उस वचन को सुनोगे, लगातार अपने जीवन का हिस्सा बना लोगे सचमुच में, तब देखो आप कैसे विश्वास में बढ़ते हो। तब देखो जब कि परिस्थिति हालातें कैसी बिगड़ी हुई है, प्रभु उसको कैसे ठीक करता देखो यीशु के सामर्थ्य नाम में। आप जैसे जैसे प्रभु के साथ कनेक्ट हो गए, जुड़ते जाओगे, तो प्रभु आपके जीवन में वैसे आशीषों को भेजते जाएगा। पहले थोड़ा देगा, फिर थोड़ा और देगा, फिर थोड़ा और देगा। हालेलुया। तो प्रभु में बने रहो, विश्वास में अड़े रहो, खड़े रहो, चाहे जो मर्जी हो जाए। अय्यूब का विश्वास देखो कैसे वो खरा विश्वासी निकला, सब कुछ खत्म होने के बावजूद भी वो परमेश्वर पे अपनी आंखें को लगाए रहा, वो कंप्लेन नहीं किया जब सब कुछ खत्म हो गया। तो आज हमारा कुछ भी बिगड़ जाता है, ख़त्म हो जाए, बिजनेस अप एंड डाउन हो जाती है या कोई प्रॉब्लम ही आ जाती है, तो हम तुरंत परमेश्वर पे दोष लगाना शुरू कर देते, कहते हैं कि प्रभु कुछ नहीं करता, प्रभु ये नहीं करता, प्रभु कितना कुछ करता है, और तब भी हम कहते हैं कि प्रभु कुछ नहीं करता। पहले ही आप मार खा जाते अपने विश्वास वाले जीवन में, मुँह से गलत वर्ड्स बोल के, गलत अंगीकार करके। आज आपको अपने आप को चेक करना पड़ेगा। आज जांच कर देखो कितनी बार आपने गलत वर्ड बोला, कितनी बार निगेटिव वर्ड्स को बोला है। आज ये सारी चीज़ों को छोड़ दो, सिर्फ परमेश्वर का वचन आपके मुंह में होना चाहिए, आपके माइंड में, आपके विचारों में, आपके जीवन में होना चाहिए। वचन आपके गले का हार हो जाना चाहिए, जिससे कोई परिस्थितियाँ जब वचन, जब यदि आपको पता है तो वचन को, वचन के साथ प्रार्थना करोगे, सचमुच में हालेलुया आपका विश्वास जीवन बढ़ेगा। परमेश्वर फिर आपके जीवन में एक रास्ता को भी खोलते जाएगा यीशु के समर्थी नाम में। आपकी आशा बढ़ेगी, विश्वास बढ़ेगा, और तभी परमेश्वर आप लोगों के जीवन में अद्भुत काम करेगा। लोग आज आशा से वंचित क्यों हैं? क्योंकि उनकी प्रार्थना में विश्वास नहीं है, क्योंकि उनकी प्रार्थना में आशा नहीं है, क्योंकि उनकी प्रार्थना में अटूट विश्वास नहीं है। हालेलुया। विश्वास के साथ प्रार्थना करना है। हालेलुया। कि बस तो जब तुम प्रार्थना करो, तुम विश्वास कर ले, तुम्हें मिल गया, तो प्रभु का वचन कहता तुम्हारे लिए हो जाएगा। हालेलुया। आज अपने विश्वास वाले जीवन को जांच कर देखो कि आपका विश्वास वाला जीवन कैसा है। जब आप प्रार्थना करते हो तो जो चीज़ों को मांग रहे हो तो उन चीज़ों को मांगो तो विश्वास है कि प्रभु आपको जरूर देगा। यदि आपको विश्वास है तो प्रभु आपको जरूर देगा यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। इसलिए धर्मी जन यदि पीछे हट जाए तो मेरा मन प्रसन्न नहीं होगा। जब आप अविश्वास का आत्मा यदि आपके जीवन में काम करता है तो इसका मतलब क्या होता है कि आप पीछे हट गए हो। बोलो मैं कभी पीछे ना हटूंगा। बोलो परमेश्वर मैं आपके पीछे पीछे चलता ही रहूंगा, चाहे जो मर्जी हो जाए परमेश्वर पिता, मैं कभी भी पीछे नहीं हटूंगा यीशु के समर्थी नाम में। प्रभु मैं आगे बढ़ते रहूंगा यीशु के समर्थी नाम में। आइए हर एक जन अपने आप को प्रभु के आगे सरेंडर करे और बोलो परमेश्वर मैं आपके पीछे पीछे चलूंगा। बोले परमेश्वर मैं आपके पीछे पीछे चलूंगी, मैं आपको प्रसन्न करूंगी परमेश्वर पिता, अपने जीवन के द्वारा, अपने चाल चलन के द्वारा, मैं उठने बैठने, ऑफिस में काम करो, जहाँ मर्जी काम करो, लेकिन आप परमेश्वर को प्रसन्न करना चाहिए यीशु के समर्थी नाम में। उन बुरी संगति से आज़ाद हो जाओ, उन गलत आदतों को छोड़ दो यीशु के समर्थी नाम में। उन आलतू फालतू चीज़ों से अपने आप को डिस्कनेक्ट करना शुरू करो। हालेलुया। ताकि वो आप पर अटैक ना कर सके, प्रभ वो हावी ना हो सके। हालेलुया। आज अपने आप को सरेंडर कर दीजिए। धन्यवाद यीशु। विश्वास के साथ प्रार्थना कीजिए। ओ रबा शंत रबा कहते आप मांग रहे हो कि प्रभु ये करेगा, यदि आपकी उस प्रार्थना में विश्वास है, आशा है, तो प्रभु आपके जीवन में जरूर काम करेगा। हालेलुया। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। तेरी तारीफ प्रभु को प्रसन्न करने, विश्वास करने के द्वारा, प्रभु को प्रसन्न करे प्रार्थना करने के द्वारा, प्रभु को प्रसन्न करे परमेश्वर के पीछे पीछे चलने के द्वारा यीशु के समर्थी नाम में।
हालेलुया, धन्यवाद यीशु। हर एक एक जनों को प्रभु जी मैं तेरे हाथों में देती हूँ। आज जितने लोग परमेश्वर शामिल है और ज्वाइन कर रहे हैं परमेश्वर पिता इस प्रार्थना और वचन में, प्रभु जी हर एक एक जनों को तेरे हाथों में देती हूँ और ब्लेस घोषणा करती यीशु के समर्थी नाम में। हालेलुया। रबा बश तेरे लेबे के तेरे नमक का तेरे लेबे के ते। ओ लॉर्ड जीसस, दयालु करुणा निधान पिता परमेश्वर, हम तेरी स्तुति करते, तेरी महिमा करते हैं। जो अद्भुत युक्ति करता है परमेश्वर, तेरे नाम की स्तुति करते हैं। मैं प्रार्थना करती हूँ आपके जीवन से एक बंधन टूट जाए। मैं प्रार्थना करती हूँ आपके जीवन से एक परेशानी जाए यीशु के समर्थी नाम में। मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु मसीह के समर्थी नाम में। प्रभु दया कर, प्रभु चमत्कार करने वाला परमेश्वर है, आप अद्भुत काम करने वाला परमेश्वर है, आप सामर्थ्य परमेश्वर है, आप दयालु करुणा निधान पिता परमेश्वर है। हालेलुया। प्रभु हर एक जनों को आपके हाथों में देती हूँ। परमेश्वर पिता Prayer लाइफ देना, विश्वास वाला जीवन देना परमेश्वर पिता, अनुग्रह देना परमेश्वर पिता, आपके पीछे चलने के लिए प्रभु जी अनुग्रह, मदद और सहायता करना परमेश्वर पिता, विश्वास से बढ़ने के लिए मदद और सहायता करना परमेश्वर पिता। दया करो, दया करो परमेश्वर पिता, सुख शांति वाला जीवन देना परमेश्वर पिता। हालेलुया। प्रार्थना करती इस वक्त जो परमेश्वर से डिस्कनेक्ट के पीछे हटे लोग यीशु के समर्थी नाम में वापस आए। मैं प्रार्थना करती यीशु के समर्थी नाम में वापस आए। आज यदि पीछे हट गए, शक और संदेह किए हो तो प्रभु से इसी वक्त क्षमा मांगे, माफी मांगे। हालेलुया। प्रभु मैं तेरे निकट आता हूँ, मुझे क्षमा कर, मैंने विश्वास किया, आपके वचनों पर विश्वास नहीं किया, प्रभु मुझे क्षमा कर परमेश्वर पिता, और अपनी मर्जी करने लगा, प्रभु मुझे क्षमा कर बोलो, प्रभु मुझे क्षमा कीजिए बोलो। और रबा शे तेरे लबे के तेरे डबा का तेरा। मैं प्रार्थना कर, जितने लोग प्रार्थना कर रहे प्रभु जी उन्हें छू और टच करो, आजाद कर यीशु के समर्थी नाम में। मैं प्रार्थना करती एक बंधन टूट जाए, मैं प्रार्थना करती समस्या से बाहर आ जाए। इस वक्त जो बीमार है विश्वास करो, परमेश्वर के वचन को कहता है कि देख मैं तेरा चंगा करने वाला परमेश्वर हूँ, देख मैं तेरा छुड़ाने वाला परमेश्वर हूँ। मैं प्रार्थना करती हूँ आजाद और चंगे हो जाए। Be healed and be delivered, be healed and be delivered, be healed and be delivered in the mighty name of Jesus Christ. मैं प्रार्थना करती हूँ आजाद और चंगे हो जाए। मैं प्रार्थना करती कि परिस्थिति बदलनी शुरू हो जाए। मैं प्रार्थना करती कि जीवन और परिवार का घराना चेंज होना शुरू हो जाए यीशु मसीह के समर्थी नाम में। हालेलुया। जी इस वक्त बीमार है, अपने हाथों को वहाँ वहाँ रखे जहाँ प्रॉब्लम है। मैं ठानती हूँ हर एक बीमारी, हर एक घाव यीशु के समर्थी नाम में चंगे हो जाए। हर एक दर्द, हर एक पेन, हर एक नस की प्रॉब्लम, हर एक सर्वाइकल की प्रॉब्लम, गेट आउट यीशु के समर्थी नाम में। मैं प्रार्थना करती चंगे और आजाद हो जाए। हर प्रकार की बीमारी, हर प्रकार के इलाज बीमारी, रबा तेरे लेबे कहते गेट आउट यीशु के समर्थी नाम में चंगे और आजाद हो जाए। प्रभु शूलिय प्रभु धन्यवाद करते हैं, प्रभु आजाद कर दिया, धन्यवाद करते हैं। फिर दौरा जो पड़ता है आपको, मिर्गी पड़ती है, गेट आउट यीशु के समर्थी नाम में। जिनको दुष्ट आत्मा के अटैक होते हैं, मैं ठहरती गेट आउट यीशु के समर्थी नाम। जिनको डर और भय लगता है या किसी चीज़ों से देखकर डर लगता है या आपको चीज़ें डराती है, गलत चीज़ें दिखाती है, सपनों में डराती है, इधर उधर की चीज़ें, मैं ठंड यीशु के समर्थी नाम में जाए, मैं ठंड यीशु के समर्थी नाम में जाए। प्रभु शिव और आजाद कर, शिव आजाद कर, तेरा आत्मा मौजूद है प्रभु, तेरा आत्मा टच होली स्पिरिट प्रभु जी छुड़ा दिए। प्रभु जी धन्यवाद करती हूँ। अंधकार की शक्ति से आजाद हो जाए, हर एक दुष्ट आत्मा स्पिरिट शैतानिक शक्ति से आजाद हो जाए, आपका हर प्रकार के दर्द, हर प्रकार के रोग से आजाद हो जाए, हर एक तंत्र मंत्र की शक्ति से आजाद हो जाए यीशु के समर्थी नाम में। आप प्रभु यीशु मसीह के लहू में कवर्ड करती हूँ। जितने लोग आज सुन रहे हैं यीशु के लहू में कवर्ड करती हूँ यीशु के समर्थी नाम में। प्रभु यीशु और आजाद कर, प्रभु छुटकारा देने के लिए धन्यवाद, हमारी मदद और सहायता करता है इसके लिए धन्यवाद करती हूँ। सारी प्रार्थना को सुनकर उत्तर देने वाले प्रभु धन्यवाद करती हूँ। आपके जॉब को ब्लेस करती हूँ, आपके बिजनेस को ब्लेस करती हूँ, आपका बिजनेस बढ़ने लगे, आपके जॉब के साथ ब्लेस करती हूँ। जिनके पास जॉब नहीं है प्रभु जी, काम नहीं है, रोजगार नहीं, नौकरी नहीं है, प्रभु उनको नौकरी, रोजगार और जॉब के साथ ब्लेस करती हूँ यीशु के समर्थी नाम में। सारी प्रार्थना को सुनने धन्यवाद करती हूँ। हर एक परमेश्वर पिता लोन वाली जिंदगी, खर्चे वाली जिंदगी से आजाद कर प्रभु। जो मांग रहे परमेश्वर पिता, यदि जो विश्वास के साथ आज मांग रहे हैं प्रभु, उन सब चीज़ों को पूरा करने यीशु मसीह के समर्थी नाम में। सारी प्रार्थना को सुनने धन्यवाद करती हूँ। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा की तारीफ करती यीशु मसीह के समर्थी नाम में। छुटकारा और चंगाई देने वाला और अद्भुत युक्ति करने वाला पराक्रमी परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं। सारी प्रार्थना को सुनकर उत्तर देने वाला परमेश्वर आपका धन्यवाद करते हैं। आपके नाम की महिमा स्तुति तारीफ करते हैं। हालेलुया। प्रभु आपके हाथों की कमाई को ब्लेस करें। जितने लोग परमेश्वर के राज्य में बीज बो रहे हैं, अपना टाइथ दशमांश दे रहे हैं, परमेश्वर पिता इनके हाथों की कमाई को मैं ब्लेस घोषणा करते रहे। एक श्रापित वाला जीवन श्राप से आजाद हो जाए, आपकी कमाई से श्राप जाए, आपके परिवार से श्राप जाए। मैं प्रार्थना करती यीशु के सामर्थ्य नाम में आपकी कमाई, आपके जीवन से, आपके परिवार से हर एक श्राप और कर्ज को मैं ठहरती यीशु के सामर्थ्य नाम में आजाद हो जाए। मदद और सहायता करो। जितने लोग परमेश्वर पिता तेरे राज्य भवन के लिए बीज बोया, हर एक एक जनों की परमेश्वर पिता बीज को ग्रहण कर, दान को ग्रहण कर, टाइट्स को ग्रहण कर, दशमांश को ग्रहण कर, प्रभु आशीष कर और ब्लेस कर यीशु मसीह के समर्थी नाम में। सारी प्रार्थना को सुन लिया प्रभु जी, हम आपका धन्यवाद करते हैं, तेरे नाम को ऊंचा करते हैं, तेरी स्तुति, तेरी महिमा और आपके नाम का धन्यवाद करते हैं। सारी प्रार्थना को सुनने धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। ये जहाँ जहाँ जाते हैं इनके संगो साथ रहना प्रभु यीशु मसीह के लहू में कवर करती हूँ। धन्यवाद यीशु। मदद सहायता कर, गलत रास्ते में जाने से बचाना, हर गलत काम करने से बचाना परमेश्वर पिता। सिर्फ और आपको प्रसन्न करने वाले होकर बदल जाए, आगे पीछे चलने वाले होकर बदल जाए यीशु के समर्थन नाम में। प्रभु जी आपका आगमन बहुत निकट, इसको तैयार कीजिए और राज भी आपका आगमन होने से हम सब इस महिमा में बदल जाना चाहिए। इस विनती को मैं प्रभु यीशु मसीह के मीठे और पवित्र नाम से मांगती हूँ, सुनिए और कबूल कर लीजिए पिता, आमीन। सभी बोले हालेलुया। तो आज की प्रार्थना को जरूर शेयर कीजिए और अपनी गवाहियों को देना ना भूलें। लगातार प्रार्थना करें चर्च भवन की जमीन के लिए, मेरे लिए, तो हमारे परिवार के लिए, टीम के लिए, Prayer वॉरियर के लिए। कितने लोग प्रार्थना कर रहे हैं, लगातार अपने जुड़े रहना है, प्रार्थना करते रहना है। प्रभु को बहुत आयत की आशीष दे, प्रभु में सर्वदा आनंदित रहें, प्रभु को आशीष दें, प्रभु के प्रसन्न वाले करने वाले होकर बदलते जाएं। तो अपनी भेंट, अपने दान, अपनी ऑफरिंग, ऑनलाइन पेमेंट और गूगल पे, पेटीएम, फोन पे के थ्रू, बैंक के थ्रू दे सकते हैं। प्रभु में सदा आनंदित रहें। हालेलुया।
तो जो मीटिंग है दोपहर बारह बजे स्टार्ट होगी फर्स्ट टाइम Prayer, उसको ज़रूर अटेंड करें और आप बिल्कुल भी सेम नहीं रहेंगे, प्रभु में सदा आनंदित रहें। तो शाम को जो छः बजे फास्टिंग Prayer शुरू होगी, जो आपको पता है कि किस दिन की फास्टिंग Prayer चल रही है, हालेलुया, तो इस फास्टिंग Prayer में शामिल रहें। हालेलुया। जब स्टार्ट होगी तो इसमें आपने ज्वाइन करना है और बिल्कुल भी आपकी परिस्थिति सेम नहीं रहेगी। प्रभु में सदा आनंदित रहें और संडे Prayer सर्विस में जरूर आएँ। प्रभु आपको आशीष दे। आप सभी लोगों को जय मसीह की। Thank you Jesus.